यहां पर दो दो पोर्टल बन गए हैं यह क्या हुआ वाट एलो एवर्यों विलकम बैक टू मैं चैलल तो आज हम लोग फिर से आगए अपने वाली ने जार में तो आज हम लोग जाने वाले हैं कहां जाओंगे वह तो मैं बात में बता हूंगे अभी मुझे यहां से जॉंब इस लगाने बाद भी कैसे शॉन हो सकते हैं ठीक है ओके यहां पर अंधियरा हो सकते है रात के टाइम पे तो इसले शॉन ओ गयोंगे ऑगे तो चलो ठीक है मैं आज जाने वाली हूं नेदर में क्योंकि इस वाले में जितना भी जार था मलब जो इंपॉर्टम जार था उसम इसमें मुझे नहीं लगता जाना चाहिए और यहां पर उपर कुछ ओशन टाइप का है जो की टीक ही है देखते हैं उसमें कब जाना होता है और बस इतना ही है और बाकी जितने भी इंपॉर्टेंट थे उसमें तुम्हें जाई चुकी हो कर आपने नहीं देखा होगा पिछल मैं तुम्हें गृट चाहिए जो कि मेरे पास आइधिंक नहीं होगा तो आपको अब उसका पाइप करना पड़ेगा कि वो उसे में कहां से ले के हूँ हूं ठीक है तो उसमें विलेच मेंतो जा नहीं सकते हैं ठीक है इसमें ओशन में हो सकता है घ्रेवल मिल सकता है मुझे लेकिन इसमें मुझे दिख तो नहीं रहा बस सैंडी दिखने और वह उपर वाला इस टून नहीं है वह ग्रेवल हो सकता है तो चलो अब चाहिए तो वहां पर जाना ही पड़ेगा और अभी मैं जाना होता है और जाना ही पड़ रहा है फ्लिंट के लिए मैं मुझे फिल फ्ल पर जाने के लिए तो चलो देखते हैं कि वहां पर मुझे मिलता है या नई ग्रेवल वैसे हो सकता है वह इस्टोन भी हो सकता है लेकिन ठीक है मैं सोच यहां से उपर से चलते हैं कि नीचे से जाने में उसको वहां का लेवल पार करना थोड़ा जादा डिफिकल्ट हो चलते हैं यहां से थोड़ा सा पास भी रहेगा और जल्दी में पहुंच भी जाओंगी तो ठीक है यहीं से चलते हैं अभी को इसको यहां पर रहताते हैं और यहां से ना स्लैप लगाते हुए आइस्टे चलेंगे ताकि मैं वहां पर पहुंच जाओं और यहां से और नही अपे यह क्या हो गया यार मेरा सारा सामान मतलब सारा नहीं बस मुझे इतना ही सामान मिला यार मैं वहां से लेकिन सबसे अची बात है ना कि मेरी डायमंड की पेकक्स जिसमें फॉर्चून लगी वही थी वह नहीं गिरी मेरी स्वार्ड गए मेरी वाटर बकेट गिर गई और पता नहीं क्या था मीरस याध याद ही निर यह लेकिन और जितने भी मैंने स्लाइब लिये सार सारे गिर गए बाएशंपनी तर हाई यार मेरे साथ ही क्यों होता है ठीक है अभी चलो दुबारा सारी चीज़ें कटा करते हैं मेरे सारी लेगिंग्स भी मेरी अख हो गई वलब गिर गई नीचे तो चलो सब कुछ बनाते हैं वापस से जो जो चीज़े मेरे पास अब नहीं है तो चलो बना के फिस्ट से तो लैप पर लाओंगे मैं नीचे नहीं लगाऊंगी यही हुआ था जिसकी विज़े से में स्लिप हो गई ठीक है इस बार मुझे बड़ा डर लग रहा है रहो के मैं क्राउच पर हूं तो ठीक है डर डरने की ज़रुरत नहीं है ठीक हां से चलते हैं ब्रिज करके आइसते इस बार नहीं गिरना है अच्छा हुआ कि नीचे वह ब्रीज था और मेरी कुछ कुछ चीज़े बच गए सबसे में तो डायमंड की पेकक सी ओके तो मैं यहां पर आ गई हूं और मैं यहां पर थोड़ा सा प्लैटफॉर्म जैसा बना ले दियूं ताकि मुझे इजी हो जा वाटर से बस गिर ना जाओ मैं नीचे जो की में सार बहुत सारा होता है यह पानी को पॉकेट इदिशन में संभालना पड़ा है डिफिकल्ट ही देखो उपर नहीं जा रहा है ओके ठीक है फिसे करना पड़ेगा उपर चलो ओपर चलो और नहीं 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 बोल ले थी कि जाना काफ ही क्या है है तो मैं नहीं क्या क trophies जा सकते हैं कैसे आइसकंट सब्सक्राइब मेल दो सबस्राव को पार जा सकती घडर सब्सक्ळाव सब्सक्राइब ठीक है ओने कहीं तो अटक गई हूं इसको यह जल्दी से इसको अटाते हैं और भाई इसको अटाते पानी न अर्वाई यही मैं बोल ले फूर में अब दीक्कत हो गया तो यहां से नीचे आना इसी होगा और अभी यहां पर मुझे जितना भी ग्रेवल दीख रहा है जितना नहीं मुझे इतनी जरूरत है एक दो तीन लेके चलते हैं और वहां पर जाके फिलिंट निकालेंगे आराम से थोड़ा सा लेके चलते हैं यहां से और थोड़ा सा ताका जागी कर लेते कि और क्या है इस ओशियन में मैं मुझे लगी रहा कि ये गरेवल हो सकता है और अब आपर देखते हैं कि यहां पर यह पर क्या है टूट जाती है क्या मुझे कोई आइडिया नहीं था फर्स टाइम मैंने तोड़ा है यहां से कुछ-कुछ संफ्लावर भी ले लेते हैं हमारे वर्ल्ड के लिए एक-दो तोड़ा सा और भाई सहाब यहां से क्या ही लग रहे है वह स्नो वाला जार भी काफी कूल लग रहा है फूरे जार में स्नो भरी पड़ी है ठीक है और तो comenz स मुझे नहीं लगता हुआ है जो कि मुझे रही पर सकती है तो मुझे लेके चलते हैं यहां से ज़ुर्व नीचे आना होगा सलीप होते हुए नीचे और बहुत नी वहां का यहां हो कि आगा वाई साहब यह तो काफी डेंजरस है भाईया तो के तो दो तीन बार की नाकामियाब कोशिश के बाद फाइनली मैं उपर चड़ गई हूं और अभी यहां से वापर चलते हैं मुझे हां पर और कोई काम नहीं है तो चलो यहां से जल्दी चलते हैं और अभी अपना मेरे साथ क्या हुआ है तो चलो मैं हम भी डिखाते हो कि कहां पर गया मेरे सामानी यह रहा मेरा समान अब आप लोगी इमत बोलना की कैसी हो गया मैं वस उपर से मैंने सारा समान नीचे तो बस मुझा नहीं लग ठीक आर गिर चलती जल्दी से आते हुए मैं गिर गई यार और अगर मैं रिकॉर्ट कर रही होती तो मैं दिखा सकती थी कि क्या ही नूबडा पंती मैंने करी थी लेकिन ठीक्या मुझे लगा कि मैं जटके से गिरूंगी और में स्ट्रेस को पकड़ लूगी लेकिन उसे हुआ ने अपना रूइन पोर्टल जिसके लिए मैंने इतनी मेहनत करी मैं दो बार मर चुकी हूं तो चलो मैं सोच हूं कि यहां पर बनाते हैं ठीके देखते हैं वन टू त्री फॉर फाइव सेख सेवन एट नाइन तो फाइव लेकिन हो नहीं पाए अगर दो ही का तो बनता है ठीक है मेरे पास ब्लॉक्स नहीं है तो चलो बनाते हैं तो के सारे तीन पाच काम हो गए अभी चलते हैं अपने नेदर में देखते हैं कि नेदर का जार कैसा होता है यार मुझे बड़ी खुशी हो और यह देखने के लिए मैं फर्स ताइम देखने चारी हूं आप लोग को कैसा लग रहा है यह वाला जार ओके ठीक है यह ऐसा यहां पर दो दो पोर्टल बन गए हैं यह क्या हुआ वार्ट आपने भी देखा गया यह मतलब यहां पर अभी सारे मेरी आखे खराब हुए यहां पर अभी कुछ पिगलिंग थे जो की अचानक से ही हवा में गायब हो चुग हैं और यहां पर काफी सारे जार्स दिख रहे हैं वह तो ग्लोश्टोन से भरा हुआ जा रहे तो उसमें तो कि अगा चाहिए तो यहीं से ले लेंगे और यहां पर दो दो पोर्टल क्यों बनाए भाईया मुझे को ने सौझ में आ रहा है पर यह जो अभी हुआ है वह मतलब कुछ जादा चौकाने वाला था कि मतलब वह अचानक से कहां गायब हो गये और यह लावा वाला जार है जो और यहां पर दो दो पोर्टल अटोनों कैसे बन चुके हैं और यह वाला जार भी है कुछ अंधीरा साइस में कुछ ब्लॉक्स दीख रहे हैं और इसमें कुछ रूका सा नेदर फोर्टर जासा कुछ दिख रहा है मेरे पास ब्लॉक्स नहीं है यार मैं पागल हुआ कि मैं ब्लॉक्स के आगे हूं ठीके चलो ना ब्लॉक्स लेके आते हैं और देखते हैं कि यह सामने मेरे बड़ा साब दिख रहा है जिस हिसाब से चाहिए जोडग रहे मुझे छलो थोड़ी सा अधानि से मैं ब्रीजिंग करूंगी क्योंकि नेदर गीरूंगी ना तो वहां पे पास मैंने ब्लॉक्स ले लिए हैं और देखते हैं कि उसमें क्या है पर वह जो अभी हुआ ने में सार्टिंग में की सारे मॉप्स अचानक से गाय भुगे वह तो अभी भी सॉगिंग यह मनलब एक भी स्पॉंज भी नहीं अभी तक कि देखो तीक है वह तो बात की बात है य यह यह फिसी रहा है और मैं इसे चलते हैं और मैं तो कह रहे हुँ न कि यहाँ फोड़ा सा एक-दो टौचे लगा के जलते हुं ताकि न अगर कोई कोई जो मारने के लिए दोड़ाते हैं उनका ना मुझे नहीं हदार है वह स्पॉन होगे तो दिक्कत हो जाएगी वह ठीक यहीं से चलते हैं यहां से इतना भी नहीं डरना यहां से चलो ब्रीजिंग करके ऊपर के ऊपर साइड में लगाऊंगी इस बार एक ही गलत तो जैसा मैं सूझ रहे थी सेम वैसा यहां पर देखो यहां पर इतना बड़ा सा नेदर फोर्टरेस यहां पर पूरा स्ट्रेक्शर तो नहीं हो सकता एक जार के अंदर लेकिन फिर वह जितना पार्ट जरूरी होता है ने फोर्टरेस का उतना तो ही और मैं आज अभी तो आइरन आर्मर में पता चला हो आप अगर वेदर स्केल्टन स्पॉन होते होंगे तब तो मेरी कबर यहीं बन जाएगी तो मैं रिस्क नहीं लेने वाली और वहां पे काफी सारे पिगलिंस घूम रहे हैं तो चलो यहां से अभी तो मैं वापस चलती हूँ और मैं बाद में तो बाद में वापस नेक्स्ट एपिसोड में अपना थोड़े आर्मर थोड़े अच्छे खासे डायमंड के बना लूगी उसके बाद चलोंगे उसमें क्योंकि वही ज्यादा अच्छा रहेगा तो चलो अभी चलते हैं वापस ओके तो मैं वापस तो आ गई हूँ और ठीक कि बाद चलेंगे नेदव में और नेदव फोर्टेस वाले जार में उसके बाद एक और जो राउंड सा जार दीख रहा है तो उसमें वी जाएंगे और आप लोग बताने कि अकर यह नॉर्मल वर्ल्ड में जितने भी जार आपको यहां पर दीख रहे हैं मैं दिखाते ので अच्छी चीज़ हो तो डो मैं उसी हमें में सोच चाने आप बतानी कि नॉर्मल वर्ल्ड में कि____ मैं जाऊ दो ऑप लोग बताना और मै तो मैं तो यह सोचू कि तो आप लोग बताना कि आप लोगो ने ये वीडियो लाइक करा या नहीं अगर पसंद आया होगा तो प्लीज लाइक जो कर देना और शेयर कर देना और आप लोग बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा कैसा नहीं लगा और वन ब्लॉक तो मेरा खतमी हो चुका है तो नेक्स्ट वीडियो के लिए आप लोग कुछ भी कॉमेंट कर सकते हैं कि हम कॉमेंट में बता सकते हैं कि आपको कौन सा वीडियो चाह झाल रहीज़ झाल रहीज़